Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग आपकी वर्कशीट नंबर पाँच करने वाले हैं, जो आपकी जनरल साइंस की वर्कशीट है। बच्चों जीएस मतलब होता है जनरल साइंस, ये बात आपको काफ़ी लोग नहीं बताएंगे, ठीक है। देखिए हम लोग आज वर्कशीट स्टार्ट करते हैं, तो सभी स्टूडेंट क्या करेंगे, अपनी अपनी नोटबुक निकाल लेंगे साइंस की। आप लोग इसे साइंस की नोटबुक में कर सकते हो बच्चों, ठीक है। बाकी कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अपनी जनरल साइंस की अलग नोटबुक बना रखी है, तो आप उसमें भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सभी बच्चे अपनी अपनी या तो साइंस की बुक निकाल लेंगे, या फिर जिस बच्चे ने अपनी अपनी नोट नोटबुक बना रखी है जनरल की, आप वो निकाल लेंगे, ठीक है स्टूडेंट। अब देखिए काफ़ी स्टूडेंट का डाउट रहता है कि सर वीडियो क्लियर नहीं आती। देखिए आप लोग यहाँ पर तीन डॉट दिख रहे होंगे आपको यूट्यूब पे, उस पर आप क्लिक करके क्वालिटी में जाके एडवांस में जाके आप 720 पिक्सल सेलेक्ट कर लीजिए। 720 पिक्सल आपकी वीडियो बिल्कुल क्लियर दिखेगी, क्योंकि देखो मैं वीडियो की क्लैरिटी मेरी बहुत ज़्यादा हाई होती है, जिससे आपका अगर नेट कनेक्शन कम है तो आपकी क्या क्लैरिटी कम दिखाई देगी बच्चों, ठीक है। तो ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ठीक है। और देखिए जो बच्चे पुराने हैं मेरे चैनल पर वो जानते हैं कि मैंने एक क्विज कंपटीशन स्टार्ट किया है, जिसमें मैं आप सब लोगों से क्वेश्चन पुटअप करता हूँ और जो भी स्टूडेंट उसका आंसर देता है, ठीक है, उसमें से बच्चे सेलेक्ट होते हैं और उनके घर पे गिफ्ट सेंड किया जाता है। मैंने गिफ्ट की लिस्ट भी प्रोवाइड की थी सभी बच्चों को, उसमें आपका क्या क्या रहने वाला है, आपका वॉलेट रहने वाला है, स्मार्ट वॉच रहने वाली है, ब्लूटूथ रह, रहने वाला है, ठीक है, और आपका वायरलेस हेडफोन रहने वाला है, ठीक है। काफ़ी चीज़ें मैंने उसमें बताई थी। अगर आप लोगों को उस गिफ्ट की लिस्ट चाहिए तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं आपको ज़रूर उसमें बताऊँगा। और जो स्टूडेंट वो पूरी वीडियो देखता है उसी को उस क्वेश्चन के बारे में पता चलता है और वही स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर पाता है, ठीक है। चलिए आज की वर्कशीट करते हैं। देखो मेरा वर्कशीट कराने का तरीका अलग है, सभी बच्चे अपने अपने नोटबुक निकालेंगे जिससे आप हैंड टू हैंड वर्कशीट को कंप्लीट कर सकें और समझ सकें, ठीक है बच्चों। आपका सब्जेक्ट है जेनरिक, ठीक है। जेनरिक में आपकी आ गई जीएस की, जनरल साइंस की वर्कशीट, Class 6 से एट्थ, Class 6 सेवन्थ एट्थ, ये आपकी तीन वर्कशीट है, ठीक है। Worksheet 5, ठीक है, जीएस Worksheet 5, ठीक है बच्चों। और आपकी कितने की है, 21 August की है बच्चों, ठीक है, 21 August. यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे अपने क्लासेस का नाम लिखेंगे। फिर देखिए टॉपिक आप जरूर लिखेंगे। देखो टॉपिक लिखने से क्या होता है, मान लो आपने टॉपिक लिख दिया, उसके नीचे आपने क्वेश्चन आंसर कर लिए, तो जब आप रिवाइज करोगे, अपने टीचर से चेक कराओगे, तो आपको पता रहेगा बच्चों कि हाँ मैंने इस टॉपिक के क्वेश्चन आंसर ये किए हुए हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आप लोगों को, हर स्टूडेंट को यही बताता हूँ कि आप लोग टॉपिक जरूर लिखिए, ठीक है बच्चों। देखो इतना करने के बाद हम थोड़ा सा समझेंगे, जिससे कि आप लोग थोड़ा सा समझ सकें, फिर हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है बच्चों। चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो बच्चा वीडियो को पूरी देखेगा उसी बच्चे को उस क्वेश्चन का पता लगेगा और उस क्वेश्चन का वो आंसर दे पाएगा, ठीक है। क्योंकि मैं सेलेक्ट भी उसी बच्चे को करता हूँ जो वीडियो को पूरी देखता है शुरू से एंड तक। इसमें दिया गया आपको कि वर्षा ऋतु में होने वाली बीमारियां और उनसे बचाव के उपाय दिए हुए हैं, ठीक है। जैसे आपका बरसात का मौसम चल रहा है, आप देख रहे होगे अभी, तो उनसे क्या क्या बीमारी हो सकती है और उनसे आप कैसे बच सकते हैं, इसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। वर्षा ऋतु बीमारियां फैलने के सबसे अनुकूल समय होता है, क्योंकि इस समय में वर्षा का पानी इकट्ठा हो जाता है और नमी फैल जाती है, जिससे बहुत सी बीमारियां फैल जाती हैं। इनमें कुछ बीमारियां निम्न प्रकार हैं, ठीक है। इनमें जो कुछ बीमारियां निम्न हैं जो जिन्हें हम आज देखेंगे। देखिए, सबसे पहला है डेंगू, ठीक है, आपका है ये डेंगू, ठीक है, आपको English में भी पता होना चाहिए। देखिए, इसमें डेंगू बुखार मच्छरों के काटने से फैलता है, आपको पता है मच्छर के। अब देखिए, इसके बचाव के लिए पूरे कपड़े पहनकर, ठीक है, पूरे कपड़े पहनने से क्या होगा, आप पूरे बाजू के कपड़े पहनेंगे जिससे आपको मच्छर नहीं काट पाएंगे, तो आप बच सकते हैं। यह मच्छर साफ पानी में पनपता है, अपने आसपास पानी एकत्रित ना होने दे। देखिए, पानी से मतलब होता है कि आपका कोई भी पानी अगर बहुत मान लो तीन चार दिन तक कोई पानी रखा हुआ है, वो ऐसे का ऐसा ही है, तो उसे आप इकट्ठा मत होने दीजिए, उसी के अंदर डेंगू मच्छर पैदा होते हैं, ठीक है। अब देखिए, सेकंड आपका दिया गया मलेरिया। मलेरिया वर्षा ऋतु में फैलने वाली एक आम बीमारी है जो वर्षा के पानी के इकट्ठा हो जाने से मच्छरों के पनपने से फैलती है, ठीक है। मान लो वर्षा का पानी कहीं इकट्ठा हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा हो गया, तो उसमें क्या है कि मच्छर पैदा हो जाएंगे, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, यह मादा मच्छर एनाफ्लीज के काटने से होती है, ठीक है। एनाफ्लीज एक आपका, एनाफ्लीज एक मच्छर का नाम है जिसके काटने से क्या होती है, ये मलेरिया बीमारी होती है, ठीक है बच्चों। अतः हमें आसपास पानी एकत्रित नहीं होने देना चाहिए, ठीक है। ये आपका सेकंड हो गया। अब थर्ड पे आते हैं, दिया है हैजा, ठीक है। बरसात के दिनों में बासी भोजन व दूषित पानी पीने से हैजा बीमारी हो जाती है, ठीक है। कैसे? बरसात के दिनों में बासी भोजन अगर आप खाएंगे, पानी दूषित पिएंगे तो आपको हैजा की बीमारी हो जाएगी, जिसमें पेट में ऐंठन व दस्त हो जाते हैं। इससे बचने के लिए हमें ताज़ा भोजन, साफ जल का इस्तेमाल करना चाहिए। भोजन को ढक कर रखें व पानी को छानकर और उबाल कर पीना चाहिए, ठीक है बच्चों। क्या क्या समझे? एक तो आपको गंदा पानी नहीं पीना चाहिए, ठीक है, और बासी खाना नहीं खाना चाहिए, पुराना रखा हुआ, ठीक है। आपको क्या ताज़ा भोजन करना चाहिए और ताज़ा पानी पीना चाहिए और उससे हमेशा ढक के रखना चाहिए जो भी चीज़ आप यूज कर रहे हैं, खाना, पानी, ठीक है। और आपको क्या करना है, उसे उबाल कर पानी को और छान कर पीना है, ठीक है। पहले उबाल लें और उसे छान कर तब पिएँ। देखो, हीट होने से क्या है, बैक्टीरियाज मर जाते हैं, जो भी आपके हैजा के बैक्टीरिया उसके होते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब देखो इतना आप पढ़ने वाली बात है कि सभी बच्चे अपनी नोटबुक और पेन लेंगे, जिससे आप लोग हैंड टू हैंड मेरे साथ इस वर्कशीट को कंप्लीट कर सकें, ठीक है बच्चों। देखिए, अब मैं आपको लिखने का भी तरीका बताऊंगा कि आप लोगों को एक्चुअल में लिखना कैसे है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता है कि सर लिखना कैसे है, वो बच्चे बहुत कन्फ्यूज रहते हैं। देखिए, मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपको देखना है मलेरिया फैलने वाले मच्छर। तो देखिए आप सभी इसे लिखेंगे क्वेश्चन नंबर एक। क्या लिखेंगे बच्चों? क्वेश्चन नंबर एक, मलेरिया फैलाने वाले मच्छरा मच्छर का नाम लिखो। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा था? एनाफिलीज। ठीक है, आप लिख देंगे इसमें एना, ठीक है, फिलीज। ठीक है बच्चों, एनाफिलीज। मैं इसको ले को दोबारा लिख देता हूँ जिससे आपको क्लियर दिखे एक एक बच्चे को। ठीक है, ठीक है, एनाफिलीज। तो ये आपका मच्छर का नाम हो गया जिससे क्या मलेरिया का फैलता है। ठीक है, डेंगू मच्छर से बचने के लिए किस तरह के वस्त्र पहनने चाहिए? ठीक है बच्चों, देखो हमने क्या ऊपर पढ़ा था कि हमें क्या पूरे कपड़े पहनने चाहिए। ठीक है, तो पूरे कपड़े पहनने चाहिए, पूरे कपड़े पहनने चाहिए बच्चों। क्या आएगा इसमें? पूरे कपड़े पहनने चाहिए। ठीक है, पूरे कपड़े पहनने चाहिए। तो सेकंड का ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलेंगे, हैजा फैलने के क्या कारण हैं? ठीक है बच्चों, हैजा फैलने के कारण पूछे हैं इसके अंदर। देखिए हमने क्या बताया था, इसमें उत्तर लिखने का भी दिया गया है। तो हैजा फैलने के लिए सबसे पहले कारण क्या थे? ठीक है, एक तो आपका क्या था, जो जो कोई दूषित खाना खाता है और पानी पीता है तो उसके क्या ज़्यादा चांस होते हैं हैजा फैलने के। लेकिन आप आपको लिखना कैसे है, सबसे पहले आप लिखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन, हैजा फैलने के क्या कारण है। फिर उसके नीचे आप उत्तर लिखेंगे। ठीक है, इसमें आप लिखेंगे बासी भोजन व दूषित पानी। ठीक है, बासी भोजन व दूषित पानी, दूषित पानी। ठीक है बच्चों, ये आपका बासी भोजन और व दूषित पानी, ये दो आपके कारण हो गए हैजा फैलने के। अब क्वेश्चन नंबर फोर, हैजा से बचने के लिए हमें किस तरह का भोजन और पानी का प्रयोग करना चाहिए? ठीक है, हमें ताज़ा भोजन और साफ जल का, ठीक है, हमें ताज़ा भोजन और साफ जल का प्रयोग करना चाहिए।
ठीक है स्टूडेंट्स, आपने क्या देखा इसमें, हमें ताज़ा भोजन और साफ जल का प्रयोग करना चाहिए। चलिए अब आगे चलते हैं। देखिए इसमें क्या दिया गया है, ठीक है, इतना आप लोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर तक हमने कंप्लीट कर लिया। अब आपका फिर क्वेश्चन दिया गया है ऊपर, ठीक है, ये वर्कशीट अभी आपकी कंप्लीट नहीं हुई है। अब इसमें आप लिखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव, खाली स्थान उचित शब्दों के द्वारा भरे। ठीक है, खाली स्थान आपको फिल करना है इसमें पूरे। तो देखिए इसमें क्या दिया गया है आपका, फिलिंग द ब्लैंक्स दिए गए हैं आपके, ठीक है। ठीक है, अब देखो क्या दिया गया, डेंगू के, डेंगू का मच्छर कहाँ पे पनपता है, साफ पानी में। हमने क्या पढ़ा था, साफ पानी में पनपता है, तो आप यहाँ पे सीधा साफ लिख देंगे। अब देखो इसको लिखने का तरीका, आप ये पूरा लिखेंगे, ये नहीं उतारना आपको, ये सिर्फ हिंट दी गई थी कि इसमें से कौन सा आएगा। सीधा लिखेंगे डेंगू का मच्छर साफ पानी में पनपता है, हो गया आपका एक, ठीक है। सेकंड, अब आप इसमें पूछा जा रहा है मलेरिया कब आती है, आपकी वर्षा ऋतु में आती है, ठीक है, आप लिख देंगे इसमें वर्षा, ठीक है। तो आप देखेंगे मलेरिया वर्षा ऋतु में फैलता है, तो इसे आप कट कर देंगे क्योंकि आपका ये क्या सही था, आपका इसमें वर्षा सही था, तो इसे आप नहीं लिखेंगे, सीधा वर्षा लिख देंगे। जो सही है आपको वो लिखना। इसमें कहा गया मलेरिया किसके होता है, ठीक है, तो आप इसमें आ जाएगा मादा, ठीक है, मलेरिया मादा एनाफ्लीज मच्छर के काटने से फैलता है, ठीक है। तो ये आपका थर्ड कंप्लीट हो गया। अब नीचे आपका गतिविधि दी हुई है बच्चों, ठीक है, गतिविधि भी मैं आपको बहुत अच्छे से बताऊंगा कि जिससे कि आप लोग इसे एक सुंदर सा चित्र बना सकें और आपको कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है स्टूडेंट। अभी देखो आपने काफ़ी वर्कशीट की होंगी, आप लोगों को आंसर प्रोवाइड कर देते हैं, नहीं बताया जाता है, ठीक है, मैं आपको प्रॉपर तरीके से बताता हूँ। अब आप गतिविधि हेडिंग डालेंगे अपने एक नए पेज पे, ठीक है, जैसे आपका ये कंप्लीट हो गया यहाँ तक, इसके बाद एक न्यू पेज ओपन करेंगे, फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखेंगे गतिविधि करके, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन। फिर आप उतारेंगे वर्षा ऋतु पर एक सुंदर सा चित्र बनाइए जिसमें आपके बचपन की झलक हो, रंग भरिए, ठीक है। अब देखो जो बच्चा पूरा वीडियो देख रहा है, तो मैं अब एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। देखिए जो आपका इसमें मलेरिया बताया गया था, ठीक है, अब मुझे आप मलेरिया का कोई बच्चा इंक्यूबेशन पीरियड बता सकता है? इंक्यूबेशन पीरियड देखो सभी बच्चे जानते होंगे मैं मेडिकल लाइन से हूँ, जो बच्चे पुराने हैं, ठीक है, तो मैं आपसे इंक्यूबेशन पीरियड पूछ रहा हूँ, इसका मतलब कि कब मच्छर के काटने पे हमारे अंदर सिम्टम्स नज़र आते हैं, ठीक है, ये आपका आज का क्वेश्चन है। इंक्यूबेशन पीरियड किसका बताना आपको, मलेरिया का, ठीक है।
मतलब कि मान लो आप कोई भी इंसान है उसको मच्छर ने काटा मलेरिया का, तो उसके अंदर कितने टाइम बाद सिम्टम्स नज़र आएंगे, उसके अंदर लक्षण कितने टाइम बाद नज़र आएंगे, आपको इसका आंसर बताना है। ये आपका आज का क्वेश्चन है। आप किसी की भी हेल्प ले सकते हैं, गूगल की हेल्प ले सकते हैं, कहीं से भी आप इसका आंसर बता सकते हैं। ठीक है बच्चों, कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप लोग अपने पास से ही बताएंगे या कहीं से भी, तो आप लोग इसका आंसर कहीं से भी बता सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो सभी बच्चे कोशिश करेंगे, ठीक है, इसका आंसर बताने की। और देखो आंसर काफ़ी बच्चे बताएंगे, लेकिन सेलेक्ट वही होगा जो वीडियो को पूरी देखेगा, ठीक है, और डेली मेरे चैनल से वर्कशीट करेगा और 10 फ्रेंड के साथ शेयर करेगा। अभी मैं आपको पूरी डिटेल में गिफ्ट के साथ बताऊंगा आपको क्या क्या गिफ्ट मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको ये क्वेश्चन करा देता हूँ, गतिविधि। ठीक है, देखिए इसका मैंने प्रॉपर तरीके से आप लोगों के लिए बनाया हुआ है, देखिए ये रहा। ठीक है, सभी बच्चे ऐसे करके बनाएंगे। मैं और इसे थोड़ा छोटा कर देता हूँ जिससे आपको अच्छे से दिखे। ठीक है, तो सभी बच्चे इसमें से देख के अपना कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, जिससे कि आप लोग इसे अपना कंप्लीट कर सकें। और देखो आप बहुत इजी है बनाना, आप यहाँ पे ऐसे लाइन लाइन ड्रॉ करिए, एक आप बना लीजिए बच्चा। ठीक है, आप अपने आप को भी बना सकते हैं थोड़ा बड़ा, फिर अम्ब्रेला आपका ये झोपड़ी हो गई, ये घर हो गए, तो इसमें दिखाई दे रहा है कि बरसात पड़ रही है। ठीक है, तो यही पूछा है आपका वर्षा का समय। ठीक है, तो फटाफट बच्चे वीडियो पोस्ट करके इसे बनाएंगे, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ। ठीक है बच्चों, वीडियो पोस्ट कर लीजिए और 10 मिनट के लिए आप बना लीजिए। इसके बाद हम गेम के बारे में बात करेंगे। ठीक है बच्चों, फटाफट बनाइए सबसे पहले फिगर, वीडियो को आप पॉज करके बना सकते हैं। ठीक है, होपफुली सभी बच्चों ने ये डायग्राम बना लिया होगा। मैं अब आपको गेम के बारे में कुछ बता देता हूँ, जो बच्चे नए हैं, जो गेम के बारे में पूरी डिटेल जानना चाहते हैं। ठीक है, देखिए अब मैं आपको यहाँ पे गेम के बारे में बता देता हूँ। ठीक है स्टूडेंट, मैं यहाँ पे आपको गेम के बारे में बता रहा हूँ। देखिए ये आपका क्यूज कंपटीशन है। ठीक है, क्यूज कंपटीशन, जैसे मैंने अभी इसमें क्वेश्चन पूछा, ऐसे ही मैं किसी भी वर्कशीट में आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। ठीक है, मान लो मैंने क्वेश्चन पूछा, ठीक है, अब देखो काफ़ी बच्चों ने आंसर दिया। ठीक है, ये बहुत सारे बच्चों ने, इसमें से एक बच्चे को मैंने सेलेक्ट किया। ठीक है, अब वो किस बेसिस पे सेलेक्टेड हुआ, अब देखिए उसके बारे में। मान लो वो बच्चा मेरी वीडियो पूरी देखता है शुरू से लेके एंड तक। ठीक है, जैसे आप ये वाली वीडियो कर रहे हो, तो अगर आपने शुरू से लेके एंड तक देखी होगी तभी आपका उसमें जवाब देने का फ़ायदा है, क्योंकि जो बच्चा वीडियो को पूरी नहीं देखता है उस स्टूडेंट कम सेलेक्ट होता है। क्योंकि देखो आपको वीडियो पूरी देखना, मेरा मोटिव क्या है गेम खिलाने का, ये है कि आप लोग अच्छे से पढ़ो। ठीक है, आप वीडियो को पूरी देखो और समझो, और देखो आप डेली वर्कशीट करो। मैं ये चाहता हूँ आप डेली वर्कशीट मेरे चैनल से करो। ठीक है, और आप अपने 10 फ्रेंड के साथ शेयर करो, और उन्हें क्या बोलना है आपको सब्सक्राइब करने के लिए। ठीक है, तो आपको उन्हें सब्सक्राइब करने के लिए बोलना है और 10 फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, होपफुली सभी को ये चीज़ समझ में आई होगी।
तो सभी बच्चे क्या करेंगे, सबसे पहले आप लोग Telegram Channel ज्वाइन कर लेंगे, जिससे कि आप लोगों को पता लग जाए कि आपका नाम वहाँ पे अनाउंस हुआ है। Telegram Channel डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, ठीक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। और फिर आप जो मैंने आज की वर्कशीट में क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर देंगे बहुत सारे बच्चे, फिर मैं उसके उसमें से बच्चे सेलेक्ट करूंगा। जैसे मैंने लास्ट वीक भी बच्चे सेलेक्ट किए थे। और देखो आपको प्राइस क्या क्या मिलेगा, आपको एक स्मार्ट वॉच मिलेगी, ठीक है, ये भी आपकी लिस्ट में है उसकी प्राइस की, ठीक है। आपको हेडफोन मिलेगा, ठीक है, आपको ब्लूटूथ मिलेगा बच्चों, आपको वॉलेट मिलेगा, ठीक है, आपको एन नाइन्टी फाइव मास्क मिलेंगे, आपको ईयरफोन मिलेगा, आपको बहुत सारे प्राइजेस हैं उसमें। मेरा मेन मोटिव ये है कि आपको नॉलेज देना, ठीक है। मैंने क्वेश्चन पूछा, आप लोग उस पर सर्च करोगे, ठीक है, कहीं से भी पूछोगे, पर आपको अपनी लैंग्वेज में आंसर देना है बच्चों, ठीक है। तो मैं यही चाहता हूँ सभी बच्चे अपना काम कंप्लीट करें और क्वेश्चन का आंसर दें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, be safe, stay healthy, जय हिंद, जय भारत।